गोल्ड ओल्टाइम हाई चल रहा है और अगर हम 24 केरेट की बात करें वो 70,000 के आसपास को टच कर चुका है तो आज आशीजी से डिसकस करेंगे कि अगर किसी को फीजिकल गोल्ड बाय करना है या फिर मेरीज परपस के लिए गोल्ड बाय करना चाहिए तो उस केस के अंदर की स्ट्रेटेजी को अपनाना चाहिए क्या गोल्ड के अंदर डिप आ सकता है और क्या क्या रिसक इनवॉल्ड है अगर हम अब फॉर एक्जामपल गोल्ड को 70,000 पे बाय नहीं करते तो यहाँ पे क्या risk involved है कि gold यहाँ से भी और उपर जा सकता है इन सब बातों के बारे में discuss करेंगे तो आशी जी सबसे पहले तो आप यह बताएं कि अभी सबको concern हो गया है कि gold काफी भड़ चुका है all time high है तो सबसे पहले तो आप मुझे यह बताएं कि अगर मैं for example मैं physical gold को खरीदने जा रहा हूँ या फिर jewelry खरीदने जा रहा हूँ तो मुझे किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और अगर मैं current price की बात करूँ तो current price gold का क्या चल रहा है अगर मैं 24 carat या 22 carat की बात करूँ तो एक अच्छी चीज यह है विने जी जो indication आ रहे है जो एक up move देखने को मिला है straight line में एक dip अब expected है वो dip के अंदर आपको सोना बाय करना चाहिए तो सबसे पहले जान लेते हैं अगर आप jewelry खरीदने जा रहे हैं तो जिस दिन आप jewelry खरीदने जाते हैं उस दिन का भाव काफी important होता है क्योंकि dweller आपको क्या भाव दे रहा है यह जानना आपके लिए important है तो अगर आप जिस भी दिन सोना खरीदने जाए comment section में जरूर पूछें आपके city का नाम डालें और पूछें कि आज का क्या भाव चल रहा है 22 carat, 24 carat, 18 carat जो भी carat आप अगर लेने जाते हैं आज की अगर मैं बात करूँ सभी important cities का prize आपके सामने है 24 और 22 carat का जिसमें GST और making charge include नहीं है और इनी बातों का आपको ध्यान रखना है क्योंकि आप थोड़ी जोएलर से बात कर सकते हैं making charges के लिए क्योंकि जिस तरहीं कैसे high हो चुके है price क्योंकि making charges कहीं ना कहीं percentage में लिये जाते हैं विने जी तो percentage भी increase हुई है तो मैं तो हमारे जोएलर भाई जो है काफी इस channel को देखते हैं उनसे request करना चाहूँगा अला कि ऐसा ना करें कि वो अपने margin को बहुत जादा कम करें पर एक request जरूरी है कि अगर कोई needy person वहाँ पर आपसे सोना लेने आता है तो at least making charges में थोड़ा negotiation जरूर करें ताकि उनको एक सहरा मिल पाए जो कि एक price बहुत जादा ऊपर चले गए है इसके अलावा ध्यान रखने वाली बात है जो कि ज्वैलरी लेने जाएंगे gold rate important है making charges कितना होना चाहिए तो को general tendency है कि 12% से लेके 16-17% तक का अगर आपसे making charges लियाता है depending upon design कैसा है वही अगर आप छोटे article देते हैं छोटे छोटे अगर हम बात करें अंगूठी बोले कान के बोले छोटे आइटम में आपके making charges होड़े जादा हो जाते हैं 18% तक भी आपसे लिये जा सकते हैं बाकि अगर बड़ा design है माहीन नहीं है तो उस case में 12-13% एक appropriate making charges होता है GST भी लगता है gold पे जो कि 3% रहता है और मैं तो बोलूँगा अगर आप jewelry लेने जा रहे हैं तो BIS hallmark की jewelry ही लेंगे आप और bill जरूर लेंगे आप तो कि ये आगे के लिए आपके लिए फाइदे मंद होगा और ensure करना है कि आप unnecessary 20 carat, 23 carat, इनकी jewelry नहीं लेनी आपको 22 carat की hallmark jewelry लेनी है और अगर आप कुछ पैसा save करना चाते हैं तो उस case में आपको 18 carat की jewelry लेनी है ध्यान रखने 18 carat में थोड़ा whiteness आ जाता है और कहीं न कहीं अगर आप diamond jewelry लेते हैं तो उस case में तो आपको 18 carat की ही jewelry लेनी है diamond के साथ इसके अलावा कहां से buy करते हैं वो भी काफी important है क्योंकि कुछ jewelers हैं जो आपको अच्छी schemes देते हैं क्योंकि आज कल दुकानों पे घ्राक नहीं है तो उस चकर में मैं बोलूँगा कि आपको कुछ discount देखने को मिल सकता है इसके अलावा कुछ ऐसे jewelers हैं जो one nation one price को देते हैं जहां पर आपको South India में जहां पर price कम रहता है उसका North India में भी benefit मिल पाता है तो depend करता है आप कहां से खरीदें वो भी काफी important रहेगा तो आशे जी आप बात करते हैं कि जैसे gold की अगर मैं बात करूं तो old time high चल रहा है 70,000 के आज पास चल रहा है और यहां से और उपर जाने की भी उमीद बहुत ज़्यादा है क्योंकि मैं काफी वीडियो देख रहा था वहां तो काफी ज़्यादा price की बात कर रहे थे बट मैं यहां पर आपसे पूछना चाहूंगा कि अगर for example कि यहां पर gold जो 70,000 है तो अगर मैं यहां पर बाई नहीं करता हूं और physical gold या marriage purpose के लिए बाई करना है मुझे तो यहां पर क्या risk involved है कितना और उपर जा सकता है यहां पर मुझे किन risk के उपर ध्यान रखना चाहिए मैंने विडियो के शुरू में यह तो बता दिया कि एक dip expected है जिस तरीके से state move उपर गया है पर risk भी आपको जाने है अगर आप wait करते हैं क्योंकि परेशानी तब होती है जब यहां से सोना उपर चला जाता है और आप buy नहीं करते हैं इसलिए risk आपको पता होना चाहिए कि calculated risk आप क्या ले रहे है हला कि हर risk के बारे में मैं discuss भी करूँगा आदिया आपे देखो long term हमारा target bullish है 85,000, 90,000 हमें 2026 से पहले पहले आते हो देखने को मिल सकता है risk क्या है आपके लिए चाहिना सबसे बड़ा risk है gold के लिए इस वक्त Ukraine हो चुका है Middle East हो चुका है Fed rate cut की बाते हो चुकी है कहीना कहीं जो current situation है जो एक up move देखने को मिला है बहुत fast वो price factoring हो चुके है जो की Russia की tension है Fed ने 3 rate cut करने है वो अलड़ी factoring है इसके बाद जो एक लंबा उच्छाल देखने को मिलेगा अभी नहीं देखने को मिलेगा यह China वाला concern मुझे लगता है कहीना कहीं 2025 के आसपास आना चाहिए और कहीं risk किसलिए बोल रहा हूँ अगर यह पहले आ गया तो यह सोना जवा जल्दी भाग सकता है पर अभी मुझे नियर फ्यूचर में अगले दो-तिन महीने में यह China का risk नहीं देखने को मिलता तो risk क्या है US-China trade war कहीना कहीं अगर जो year end पे US में election है अगर वहाँ पर Trump की government बन जाती है तो US-China का trade war फिर से शुरू होगा जो सोने को उपर लेके जाएगा China-Taiwan war situation हलाकि 2024 में expected नहीं है पर जिस तरीके से China की वहाँ पर situation चल रही है और वो अपनी boundary को cross कर रहे है तो लगता है कि यह war भी हो सकती है इसके अलाबा China में retail investor काफी लंबे समय से सोने को buy कर रहे है reason वहाँ property market की हालत खराब है economy की हालत खराब है और अगर वो नहीं सुधरती है तो वहाँ retail investor और वहाँ के central bank continuous होने को buy करेंगे तो यह risk आपका रहेगा China-China-China-China इसके अलाबा तीन rate cut expected है इस साल में June के आसपास market expect कर रहा है rate cut का अगर यह June में ही हो जाता है तो उस case में आपको एक और push सोने में देखने को मिलेगा जो कि 2-3,000 रुपे का हो सकता है यह delay अगर हो गया तो dip देखने को मिलेगा यह भी आपको फाइदा होगा तो अब वो June में होता है August में होता है यह depend करेगा इस risk के साथ जाना है अगर June में हुआ तो एक और फर्दर push मिलेगा team rate cut से जादा हुए इस साल तो भी सोने को push मिलेगा तो इस risk साथ में रखना है और Central Bank तो continuous buy कर रहा है यह भी आपके लिए risk है तो यह risk आपको ध्यान में रखने है मुझे लगता है कि जिस तरीके से सोने ने रफटार दिखाई है अब आपको अपरेल में आता है में फर्स्ट वीक में आता है एक dip जरूर आएगा उस dip को नहीं छोड़ना है वो आपका एक आखरी dip होगा सोने को buy करने के लिए हम डिसकस भी करेंगे क्या strategy है किस price पे लेना है आपको दिनाजी तो आशी जी यहाँ पे हमने risk की बात करी अब मैं यहाँ से बात करूँगा कि जो आपने शुरू में बोला कि dip एस्पेक्टिड है तो किन reason की वज़ए से dip आ सकता है और dip आया तो कितनी price range के अंदर gold को लमसम यहाँ पे लमसम की बात कर रहा हूँ तो लमसम कितने में buy करना चाहिए और sip की strategy में जैसे ही dip आना शुरू होता है तो sip की strategy लेनी चाहिए लमसम buy करना चाहिए आपकी क्या strategy रहेगी और किन वज़ए से dip आएगा क्युक्किली बता देता हूँ फिर हम price की बात करेंगे विने जी एक direction में continuous उपर गया है जो कि सही नहीं है सोने के लिए हर expert हर जगाँ पर और in fact मेरा personal view भी है कि अब यहाँ पर cool down होना बनता है mcx तरपे 70,900 के आसपस हम पहुंच चुके हैं जो कि सभी news को factoring कर चुका है चाहे हम इरान की बात करें चाहे हम युकरेन की बात करें चाहे हम FED के rate cut की बात करें तो यहाँ पर अब एक cool down expected है और जब यह cool down आएगा विने जी तो continuous selling pressure भी इतनी तेजी से ही आएगा तो यह ध्यान रखना है और अगर rate cut delay होगा जैसे मैंने अभी बोला था जो risk का बोला था वहीं आपकी opportunity भी होगी rate cut अगर जून जुलाई से further extend हो जाते है तो उस case में आपका फाइदा होगा सोने में dip आने के लिए और अगर कोई war cool down हो जाती है Middle East की या Ukraine की या आप वहाँ पर बाकी है या dip बाकी है और उसी dip का आपको use करना है कहाँ पर आपको ध्यान रखना है 2180 से 50 अगर हम बात करें 2150 से 2180 के बीच में यहीं इंडिकेशन दिखा रहा है जहाँ पर एक लंबा समय बिताया था सोने ने MCS सर पर अगर मैं बात करूँ 65,000 से 66,000 के आसपास यह लेवल अगर आते हैं तो आपको लंब सम बाय करना है यह ध्यान रखना है विने जी इस पे अगर मेरा कोई special video नहीं भी आता है यह लेवल आने के बाद आपको लंब सम बाय करना है तो यह आप ध्यान रखेंगे अगर सोना इस range में आता है यह भी confuse ना हो यह channel formation से बाहर नकलेगा long term target तो आपके intact है यह dip final आने के बाद फिर से रफ्तार बढ़ेगा और काफी उपर जाएगा तो यह ध्यान रखना है तो आशीर जी अब जहां पे मैं जाते जाते बात करना चाहूँगा कि current price को देखते हुए किस strategy पे मुझे सोने को buy करना चाहिए मैं यहाँ पे physical gold की बात कर रहा हूँ या फिर marriage purpose के लिए बात कर रहा हूँ यहाँ तो strategy की अगर में जी बात करें तो मुझे लगता है कि current risk को देखते हुए और जो dip पाना है उसको देखते हुए एक चीज़ धियान रखनी है कि एक तो monthly EMI scheme काफी dwellers के पास रहती है उस scheme में आपको एक चीज़ धियान रखनी है वो basically sip की तरह आपका use होता है कि या थोड़ा-थोड़ा सोना हर महीने बाए करते चलते हैं रिस्क भी कम हो जाता है और आपको हर different भाव पे आपको सोना मिलता है ध्यान रखना है वो पैसा देने के बाद आपको जब mature होगी उस समय जो भाव होगा वो वाली scheme की बात नहीं कर रहे है या पर हम बात कर रहे हैं जिस महीने पैसे दिये उस महीने जो भाव होगा उस दिन जो भाव होगा उसी भाव पे आपका सोना ही कठा होता रहेगा तो वैसी वाली scheme लेनी है तो monthly EMI scheme के तरफ आप अपना रुजान करेंगे दूसरा जिन्होंने अब तक बिल्कुल सोना बाई नहीं किया अब पिछले कोई वीडियो नहीं देखा है नए सब्सक्राइबर है जीरो होल्डिंग है तो 25 प्रसेंट तो एटलिस्ट वैनेज दे के बाद जैसे CPA डाटा आता है तो 25 प्रसेंट तो अपना सोना बाई कर लें क्योंकि जिस तरह के रिस्क है जिस तरह से ऊपर जाना है उसके हिसाब से आपको रिस्क तो अपना कवर करना चाहिए इसलिए 25 प्रसेंट आपको अभी सोना बाई करना है बाकी जो मैंने रेंज दी है वो डिप लग रहा है कि आएगा 65,000 से 66,000 M6 तरपे आता है 2150 से 2180 के बीच में आता है तब आपको लंसम बाई करना है बाकी का 40% के आसपास इस तरीके से थोड़े-थोड़े लंसम दो-तिन पार्ट में बाई करते चलेंगे फिजिकल गोल्ड के लिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा मुझे लगता है 25% जिनके पास है 40% जिनके पास है इस भाव पे तो बाई नहीं करना चाहिए बिप के लिए वेट करनी चाहिए तो ये मेरी सजेशन रहेगी तो आपका कोई भी कोशन रहे गया तो comment section में जरूर लिखें इसके अलावा वीडियो को लाइक करना ना बूले आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं Thank you, धन्यवाद